तो नवरात्रि आ ही गई और कल है Mahalaya. तो स्वागत है आप सभी का Khana Aur Swaad के चैनल में एक बहुत ही स्पेशल Mahalaya रेसिपी के साथ। इस पूरे वीडियो में मैं आपको कुछ टिप्स और ट्रिक्स भी शेयर करूँगी, तो आप लोग वीडियो को पूरा देखिएगा। और नवरात्रि में तो सब लोग वेज ही खाएंगे, बस कल Mahalaya है इसलिए मैं ये वीडियो शेयर कर रही हूँ। तो आप लोग ज़रूर इसे लाइक कीजिएगा और पूरा वीडियो देखिएगा। तो चलिए मैं आपको दिखाती हूँ आज ये समुद्री मछली Pomfret को कैसे बनाते हैं। इसके लिए मैंने यहाँ पे सरसों का इस्तेमाल किया है ग्रेवी के लिए। तो सरसों को हम एक मिक्सिंग जार में ले लेंगे। साथ ही मैं यहाँ पे लहसुन और मिर्ची भी ले रही हूँ और एक टमाटर ले रही हूँ। इसका हम एक पेस्ट बना लेंगे। तब तक ये आप ट्रिक समझ जाइए, अगर आपके घर में धनिया का पत्ता सूख जाता है तो आप उसे टिश्यू पेपर में रैप करके रख लीजिए फ्रिज में, और जब आपको यूज़ करना है तब आप उसे पानी में डालकर यूज़ कर सकते हैं। आपको स्वाद और स्मेल दोनों मिलेगा। तो देखिए यहाँ पे मैं Pomfret मछली को अच्छे से मैरिनेट कर ले रही हूँ। इसमें मैंने हल्दी, नमक और विनेगर का इस्तेमाल किया है। विनेगर से Pomfret मछली की एक अलग सी खुशबू होती है, आप चाहे तो बदबू भी कह सकते हैं, वो थोड़ी हट जाएगी, एक अलग सी स्मेल आती है तो वो हट जाती है विनेगर से। उसके बाद ही हमने पैन में मस्टर्ड ऑयल लेकर इसे अच्छे से फ्राई करना है। तो देखिए इसे फ्राई होने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, ये बहुत ही जल्दी फ्राई हो जाता है। और Pomfret मछली तो खाने में बहुत टेस्टी होती है। तो चलिए मैं यहाँ पे कढ़ाई में फ़ोरन दे रही हूँ। सारे मछलियों को मैंने फ्राई कर लिया था। अब मैं फ़ोरन के बाद इसमें कटे हुए प्याज डाल रही हूँ। प्याज के बाद मैं इसमें थोड़ा लाल मिर्च पाउडर डाल रही हूँ। आप चाहे तो कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर भी डाल सकते हैं कलर के लिए। उसके बाद इसे हम अच्छे से फ्राई कर लेंगे। देखिए लो फ्लेम पे रखते हुए इसे आप धीरे-धीरे चलाते रहिएगा। इस कलर का हो जाने के बाद हमने जो पेस्ट बना के रखा था उस पेस्ट को इसमें डाल देंगे। देखिए अब हमें इस पेस्ट को भी अच्छे से फ्राई करना है। इसके लिए हल्दी डाल दिया है, नमक डाल दिया है। ये पेस्ट डालने के बाद थोड़ा सा तेल छिटकता है, इसीलिए हल्दी और नमक आप ज़रूर डाल दीजिए ताकि आपका तेल भी ना छिटके। तो देखिए इसे हम डालने के बाद अच्छे से मिला लेंगे। इस तरीके से इसे फ्राई करना है। फ्लेम को बिल्कुल ही लो रखिएगा और फ्राई करते रहिएगा।
आप देख ही सकते हैं इसकी कलर भी जो है उसमें भी चेंजेस आ जाएगी। और ये अब देखिए तैयार है फ्राई होके, क्योंकि ये अब पूरा तेल अपने में ले लिया है। अब इसमें मैं ग्रेवी के लिए थोड़ा पानी डाल रही हूँ। आपको जिस थिकनेस की ग्रेवी चाहिए आप उसी क्वांटिटी में पानी डालिएगा। मैंने थोड़ा पतला कड़ी किया था तो मैंने थोड़ा ज़्यादा ही पानी डाला था। और बस हमें मछली को डाल देना है इसमें। Pomfret ऐसे ही बहुत टेस्टी होता है और अगर आप Pomfret की करी खाएंगे तो और भी ज़्यादा टेस्टी लगेगी। गरम-गरम चावल के साथ इसे लोग खाते हैं। तो देखिए मैं Pomfret मछली को एक-एक करके दे दूंगी इसमें। और थोड़ा फ्लेम को इस टाइम मैं हाई कर दी थी ताकि जो मसाला है वो Pomfret मछली में अच्छे से घुस जाए और इसमें ज़्यादा टाइम भी नहीं लगा। तो आप लोग बताइए मेरी ये रेसिपी आप सभी को कैसी लग रही है। मैंने इसमें आपको टिप्स और ट्रिक्स भी कहा है और आप लोग मेरी वीडियो कहाँ से देख रहे हैं वो भी ज़रूर बताइएगा। और क्या आप लोगों को समुद्री मछली का रेसिपीज़ पसंद है तो आप लोग ज़रूर बताइए, मैं और भी ज़्यादा ट्राई करूँगी छोड़ने का। तो बस लास्ट में हमने जो धनिया का पत्ता रखा था पानी में उससे गार्निश कर दिया और ये हमारी तैयार है Pomfret की रेसिपी। तो आप लोग मेरे वीडियो को लाइक करना ना भूलें और सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कीजिए। हैप्पी नवरात्रि।